बात करने के लिए लॉगिन करें www.astrotak.com।
मित्रों नमस्कार, मैं हूं आपका मित्र कमल नंदलाल और मैं आप सभी दर्शकों का हार्दिक अभिनंदन करता हूं। Astro Tak की खास प्रस्तुति कमल नंदलाल की भविष्यवाणी आपका राशिफल। इस राशिफल में हम आपको बताएंगे Mesh से लेकर Meen राशि के जीवन का हाल, साथ ही साथ आपको बताएंगे राशि अनुसार उपाय, कुछ ऐसे सरल उपाय जो आपके जीवन को सफल बनाए। पंचांग के साथ साथ आपको बताएंगे दिन का हाल और ख़ास बात क्या, प्रोग्राम के आखिर में आपको बताएंगे एक स्पेशल उपाय जो आपके जीवन की किसी खास समस्या को चुटकियों में दूर भगाए। राशिफल शुरू करने से पहले आपको ज़रूर कहूँगा कि शेयर ज़रूर करें, क्योंकि आपका एक शेयर बड़ा पुण्य का काम करेगा। और मेरी सर्विसेज लेने के लिए सीधा आ जाइए www.astrotak.com पर और सीधा मेरे प्रोफाइल पर जाकर मुझे कॉल मिला लीजिए। तो चलिए अब बढ़ते हैं आगे और बात करते हैं राशिफल में सबसे पहले पंचांग की। तो दिन है सोमवार का, तारीख है 3 मई 2021, वैशाख कृष्ण सप्तमी पर चंद्रमा मकर राशि और उत्तराषाढ़ा नक्षत्र में रहेंगे। भाग्यांक रहेगा 6, शुभ रंग रहेगा गुलाबी, शुभ दिशा रहेगी अग्नेय यानी कि साउथ ईस्ट डायरेक्शन। राहु काल रहेगा सुबह सात बजकर उन्नीस मिनट से लेके आठ बजकर अट्ठावन मिनट तक। सर्वार्थ सिद्धि योग भी रहेगा सुबह आठ बाईस से लेकर अगले दिन सुबह पाँच बजकर अड़तीस मिनट तक। इसमें सभी प्रकार के शुभ कामों को करने से सिद्धि मिलती है। और दिन का सर्वश्रेष्ठ शुभ मुहूर्त जो रहेगा वो रहेगा शाम को छः बजकर चौवालीस मिनट से लेके रात को आठ बजकर दो मिनट तक। और विशेष क्या है, वैशाख महीने की कालाष्टमी है, भगवान भैरव का बहुत खास और विशेष दिन है। और इस दिन का विशेष जो संबंध होता है भैरव देव से इस चीज़ का होता है कि क्रूर ग्रहों के प्रभाव से शनि, राहु, केतु, मंगल, इनके दुष्प्रभावों से मुक्ति मिलती है। और हमारा स्पेशल उपाय भी इसी से जुड़ा हुआ है। क्या आप भी शनि, राहु, केतु से परेशान हैं? तो राशिफल को आखिर तक जरूर देखिएगा। तो चलिए अब शुरुआत करते हैं राशिफल की। राशि नंबर एक Mesh यानी कि एरीज के साथ में। Mesh राशि वालों, सेहत जो है वो अच्छी रहेगी, कॉन्फिडेंस में कुछ कमी आ सकती है। भाषा पर थोड़ा सा कंट्रोल रखें, वाद विवाद के योग बनते हैं। आर्थिक लेन देन को लेकर थोड़ा सा सावधान रहें, गुस्सा ज़्यादा आ सकता है। खर्चे पर थोड़ा सा नियंत्रण रखना ज़रूरी रहेगा। एक विशेष काम करें, शिवलिंग पर सफ़ेद फूल चढ़ा दीजिए। सोमवार का दिन है, बहुत शुभ रहेगा। लकी नंबर छः रहेगा, लकी कलर जो रहेगा वो रहेगा गुलाबी। बात करेंगे राशि नंबर दो Vrishbh यानी कि टॉरस की। Vrishbh राशि वालों, सेहत पर ध्यान देना होगा, आलस्य रहेगा, मानसिक तनाव जो है वो बना रहेगा। पैसों की स्थिति में सुधार लाने के मौके मिलेंगे, नौकरी में अफसरों का सहयोग मिलेगा। पैसों को लेकर जोखिम लेने से बचना है आपको। लकी नंबर और विशेष एक काम करना है आपको, पूजा घर में कपूर चंदन से आरती करनी है। लकी नंबर आपके लिए तीन रहेगा, लकी कलर रहेगा पीला।
बात करेंगे राशि नंबर तीन Mithun यानी कि Gemini की। Mithun राशि वालों, आय के साधन बढ़ेंगे, आकस्मिक धन लाभ के योग बनते हुए नजर आते हैं। आर्थिक योजनाएं भी सफल होंगी। नौकरी में अवसर सहयोग करेंगे, तरक्की के अवसर मिलेंगे। शाम में मित्रों के साथ पार्टी आप एंजॉय कर सकते हैं, संभावना बनती है। एक विशेष काम कीजिए, किसी भी धार्मिक चित्र पर अक्षत चढ़ा दीजिए यानी कि चावल चढ़ा दीजिए, सब कुछ शुभ रहेगा। लकी नंबर दो रहेगा, लकी कलर रहेगा सफ़ेद आपके लिए। बात करेंगे चौथी राशि Kark यानी कि कैंसर की। Kark राशि वालों, परिजनों के साथ कलह के योग हैं। सातवां चंद्रमा है। सहपरिवार किसी धर्मस्थल पर जाने की संभावना बनती है, या घर में ही साथ में पूजा पाठ करेंगे। रहन सहन थोड़ा सा डिफिकल्ट हो सकता है, आय में कुछ कमी आ सकती है और खर्चे बढ़ सकते हैं। आर्थिक स्थिति में सुधार के लिए कड़ी मेहनत करनी होगी आपको। एक विशेष काम कीजिए, घर की उत्तर पश्चिम दिशा में दीपक जला लीजिए, सब कुछ शुभ होगा। लकी नंबर आपके लिए आठ रहेगा, लकी कलर रहेगा नीला। बात करेंगे पांचवी राशि सिंह यानी कि Leo की। सिंह राशि वालों, थकान जो है उसका अनुभव करेंगे। छठा चंद्रमा है, मन में चिंता घर कर सकती है। हर किसी से संभल कर बातचीत करें। आय वृद्धि के स्रोत विकसित हो सकते हैं, मित्रों से भेंट भी हो सकती है और संतान के स्वास्थ्य की आपको कुछ चिंता रह सकती है। एक विशेष काम कीजिए, कागज़ पर श्रीम लिखकर, ये चंद्रमा का बीज है, इसे जेब में रख लीजिए। लकी नंबर आपके लिए सात रहेगा, लकी कलर जो रहेगा वो रहेगा सिलेटी। बात करेंगे छठी राशि Kanya यानी वर्गो की। Kanya राशि वालों, गुस्से पर थोड़ा सा आपको काबू रखना होगा। व्यवहारिकता में कुछ कमी आ सकती है, मन आपका अशांत रह सकता है। पिता से लाभ की संभावना बनती हुई दिखाई देती है। उच्च अधिकारी कामकाज से प्रसन्न रह सकते हैं आपके। नौकरी में स्थान परिवर्तन की संभावना नियर फ्यूचर में बनती हुई दिखाई दे रही है, जिसकी बातचीत चल सकती है। एक विशेष काम कीजिए, साबूदाने थोड़े से एक दो साबूदाने जेब में रख लीजिए। लकी नंबर आपके लिए दो रहेगा, लकी कलर रहेगा सफ़ेद आपके लिए। बात करेंगे सातवीं राशि Tula यानी कि लिब्रा की। Tula राशि वालों, सफलता के लिए कड़ी मेहनत करेंगे। प्रतिष्ठा में वृद्धि हो सकती है, लाभ के मौके मिलेंगे। कपड़ों की खरीदारी, ऑनलाइन शॉपिंग भी कर सकते हैं। भोजन का सुख मिलेगा, आज कुछ डटकर दावत उड़ा सकते हैं आप। मनोरंजन पर पैसा खर्च हो सकता है। मित्रों के साथ पार्टी भी कर सकते हैं। काले पेन से एक काम कीजिएगा, काले पेन से चंद्र, चंद्र मतलब चंद्रमा, सोमवार का दिन है ना, इसलिए काले पेन से चंद्र लिखिए और पर्स में रख लीजिए, सब कुछ शुभ होगा आपके साथ में। लकी नंबर आपके लिए तीन रहेगा, लकी कलर रहेगा पीला। बात करेंगे आठवीं राशि वृश्चिक यानी कि स्कॉर्पियो की। वृश्चिक राशि वालों, हेल्थ का आपको ध्यान रखना होगा। तीसरा चंद्रमा है, गुस्से पर कंट्रोल करना होगा। वाद विवाद के योग बनते हुए दिखाई देते हैं। शत्रुओं से सावधान रहना है आपको, मित्र सहयोग करेंगे। आकस्मिक धन लाभ के भी योग बनते हुए नजर आते हैं। पढ़ाई लिखाई में रुचि बढ़ सकती है। क्या करें आप, जेब में काजू दाना रखें, एक आध दो, और ज़रूरत पड़ने पर खा लीजिए। लकी नंबर आपके लिए छः रहेगा, लकी कलर रहेगा गुलाबी। बात करेंगे नवी राशि धनु यानी कि सेजिटेरियस की। धनु राशि वालों, आलस्य यानी कि सुस्ती में वृद्धि होगी। व्यवसायिक स्थल पर वातावरण अनुकूल रह सकता है। प्रतिस्पर्धियों पर जीत हासिल होगी। जीवन साथी को सेहत संबंधित कुछ समस्याएं सता सकती हैं। पारिवारिक समस्याएं भी बढ़ सकती हैं। दूसरा चंद्रमा ध्यान रखिए, पूजा घर में खीर का भोग लगा दीजिए और खा लीजिए, प्रसाद की तरह बांट लीजिए। लकी नंबर आपके लिए नौ रहेगा और लकी कलर रहेगा लाल। बात करेंगे दसवीं राशि मकर यानी कि कैप्रिकॉन की। मकर राशि वालों, सिर दर्द से थोड़ी सी परेशानी रह सकती है। शारीरिक रूप से कुछ आज बीमार महसूस करेंगे, थका हुआ। मानसिक चिंताएं आपको कुछ परेशान कर सकती हैं। माता पिता सहयोग करेंगे। संतान से सुखद समाचार मिल सकता है। खर्चों में वृद्धि के योग बनते हुए नजर आते हैं। एक विशेष काम कीजिए, सिक्के पर, कोई भी सिक्के पर थोड़ा सा चंदन लगा के किसी भी गरीब को दान कर दीजिए। सब कुछ शुभ होगा आपके साथ में। लकी नंबर पाँच रहेगा, लकी कलर रहेगा हरा। बात करेंगे ग्यारहवीं राशि Kumbh यानी कि एक्वेरियस की। Kumbh राशि वालों, अपनी भाषा पर थोड़ा सा आपको कंट्रोल रखना होगा। व्यवहारिक भी बने, व्यवहारिकता में कमी आती हुई दिखाई दे रही है। बारहवां चंद्रमा, ध्यान रखिएगा इस बात का। छात्रों को सुखद परिणाम मिलेंगे। आय में वृद्धि होगी, आर्थिक योजनाएं भी सफल होंगी और पुराने दोस्तों से भेंट भी हो सकती है। माता से लाभ के योग भी होते हुए दिखाई दे रहे हैं। किसी भी गरीब कन्या को चावल दान कर दीजिए, सब कुछ शुभ होगा। लकी नंबर आपके लिए पाँच रहेगा, लकी कलर रहेगा हरा। अब बात करते हैं बारहवीं राशि Meen यानी पाइसिस की। Meen राशि वालों, हेल्थ को लेकर थोड़ा सा सचेत रहें आप, ये सलाह है आपके लिए। मन थोड़ा सा अशांत रह सकता है, कामकाज में कुछ बाधा आ सकती है। यात्रा के योग हैं, हालांकि यात्रा को टालिएगा। खर्चों में बढ़त होती हुई दिखाई दे रही है। सामाजिक मान सम्मान हालांकि बढ़ेगा, भाई बहन के साथ संबंधों में निकटता आएगी। तो एक विशेष काम कीजिए, पक्षियों के लिए थोड़ा सा पानी डालिए, पानी रख दीजिए किसी भी मिट्टी के बर्तन में। लकी नंबर आपके लिए नौ रहेगा, लकी कलर रहेगा लाल आपके लिए। तो अब समय आज के स्पेशल उपाय का, वो उपाय जो क्रूर ग्रहों के यानी कि बुरे जो ग्रह हैं, शनि, राहु, केतु, मंगल, इनके प्रभाव से छुटकारा दिलाए। भगवान भैरव का दिन है, कालाष्टमी का दिन है, क्या करें आप? भैरव जी पर मीठी रोटियां थोड़ा सा आटे में गुड़ डालकर बेल लीजिए, उसको बना लीजिए। आप चाहे एक या दो, चार, जितना आपको मन करे, और भैरव जी को चढ़ाइए। भैरव जी को चढ़ाने के बाद में उन रोटियों को कुत्तों को खिला दीजिए। जब आप भैरव जी को रोटी चढ़ा रहे हो तो विशेष रूप से एक मंत्र का जाप करें। यह है उन्मत्त भैरव।
हर प्रकार से क्रूर ग्रहों से आपकी रक्षा करेंगे। तो मंत्र जो है वो है ह्रीम उन्मत्त भैरवाय नमः। इस मंत्र का जाप करिए, निश्चित रूप से शनि, राहु, केतु, मंगल इन ग्रहों के प्रभाव से आपको छुटकारा मिलेगा। तो मित्रों आज के लिए बस इतना ही, कल आपसे फिर मुलाकात होगी, इजाज़त दीजिए, नमस्कार, नमः शिवाय।